इस्राइल और हिजबुला अब जंग के इतना करीब आ चुके हैं कि यहां से दोनों का अपने कदम वापस खींचना एक अजूबा ही होगा क्योंकि हिजबुला लगातार हमास को गाजा में सेफ कवर देने के लिए उत्तरी इस्राइल पर हवाई हमले कर रहा है और इसकी वज़ा से इस्राइल भी जवाबी हमले कर रहा है और अब दोनों देशों के बीच तनाव इस कदर बढ़ चुका है कि अब ये कभी भी युद्ध का रूप ले सकता है क्योंकि इस्राइल के रक्षा मंत्री यौवगेलेंट ने कह दिया है कि वो लेपनान को पाशान युग में पहुँचा सकते हैं लेकिन इस्राइल युद्ध नहीं चाहता यौवगेलेंट ने अपने एक बयान में कहा कि हम युद्ध नहीं चाहते लेकिन हम हर हालातों के लिए तैयार है लेकिन इस सब के बीच बॉर्डर पर हिजबुला के हमलों में कोई कमी नहीं आई है और अब इसी कड़ी में हिजबुला ने मेतूला सेटिलमेंट में इस्राइली सेना के जमाबडे और उसके जासू सी उपकरणों पर एक बड़ा हमला किया है यह हमला बिरकत रिशा मिलिटरी साइट के पास हुआ है हिजबुला का दावा है कि उसका हमला एक दम सटीक और सीधा रहा है हिजबुला का कहना है कि यहाँ पर एक बिल्डिंग में इस्राइली सेनिकों ने पोजिशन्स ले रखी थी जिस पर हमला किया गया और इस हमले में इमारत में आग लग गई जिसमें आईडियाफ के कई सैने किया तो मारे गए या फिर घायल हुए है इस हमले के अलावा हिजगुला ने बिरकत रिशा में आईडियाफ के एक जासुसी उपकरण पर भी हमला किया है जिसमें वो पूरी तरहा से तबहा हो गया है वहीं इस हमले को लेकर लेबनानी मीडिया हाउस अलमयादीन ने इसराइल के अलमलीख्य सेटलमेंट पर हमले की पुष्टी की है अलमयादीन का ये भी कहना है कि इसराइल ने लेबनान के रामिया और अलकावजा में गोला बारूच से हमला किया है इसके साथ ही खियाम और कफर चौबा में भी इसराइली सेना ने बम और गोले फायर किये हैं आपको बता दे कि इस हमले से पहले हिजबुला के लड़ाकों ने IDF की 91 डिविजन के हेड़कौटर पर नहाल गिर्शौम इलाके में हमला किया था हिजबुला ने यहाँ पर ड्रोन्स का एक पूरा जथा फायर किया था और इस हमले को लेकर हिजबुला ने दावा किया कि इस अटैक में IDF को भारी नुकसान हुआ है और इस हमले में हेड़कौटर के भीतर भीशन आग लग गई थी और इस अटैक के अलावा बयाद बलिदा और बिरकत रिशा सेने अड़े पर भी हिजबुला ने दनाद अंगोला बारूच से हमला किया ऐसे में मौझूदा हालातों को देख कर लग रहा है कि हिजबुला और इस्राइल लगातार पूरी तरह से युद्ध की तरह बढ़ रहे हैं झाल लगातार युद्ध की तरह से खिया है